हाय एवरीवन, मैं रॉबिन आप सभी को welcome करता हूं हमारे इस एक वीडियो में, जहां पर मैं आपसे एक कॉमन सा डाउट डिस्कस करूंगा जो कि SSC की तैयारी करने वाले हर स्टूडेंट के दिमाग में आता होगा। देखिए, चाहे आप SSC CGL की तैयारी करें, CHSL की तैयारी करें, MTS, CPO, steno, SSC GD, यानी कि SSC के exam में आप जो भी परीक्षा देते हैं, क्योंकि SSC का हर exam अब आपसे एटलीस्ट टीयर 1 और टीयर 2 के एग्जामिनेशंस ऑनलाइन मोड में कराता है। तो आखिरकार ऑनलाइन मोड में जो पेपर आपको आपके डेस्कटॉप पर बैठने के बाद मिलता है, क्या वो पहले से डिसाइडेड होता है? क्या हर शिफ्ट में बैठने वाले स्टूडेंट्स का पहले से ये exam डिसाइडेड होता है कि इस दिन पर, इस तारीख में या फिर इस शिफ्ट में जो स्टूडेंट इस exam के अंदर बैठेंगे उनको कौन सा पेपर मिलेगा? तो इन सभी डाउट्स को, इन सभी कॉमन इश्यूज़ को मैं आपके लिए यहाँ पर इस वीडियो में कुछ पॉइंट्स लेकर आऊँगा। एक मोड ऑफ कंडक्ट exam का यहाँ पर डिस्कशन करूँगा कि वो फ्रेमवर्क क्या होता है, वो टेक्नोलॉजी क्या होती है जो कि SSC के कराए जाने वाले किसी भी exam के अंदर यूज़ की जाती है। क्या ये पहले से ही डिसाइड होता है कि आपको exam में कौन सा पेपर मिलेगा? तो इसी आधार पर क्या हम ये कह सकते हैं कि ये exam लक बेस्ड होता है? कुछ स्टूडेंट्स इस exam के बाद खुश होते हुए नज़र आते हैं और कुछ स्टूडेंट इस exam के बाद निराश होते हुए नज़र आते हैं। तो इन सभी चीज़ों को हम एक छोटे से फ्रेमवर्क पर जानेंगे और फिर मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि क्या आपको exam के बारे में, इस exam के बारे में जिसके लिए आप दिन रात मेहनत करते हैं, आपकी सोच किस तरीके से होनी चाहिए और आपको अपने इस exam पर कितना बिलीव रखना चाहिए। तो देखिए, मैंने आपके सामने एक फ्रेमवर्क रखा है जहां पर मैं एक क्लाउड कंप्यूटिंग सिस्टम की बात करूंगा, जिससे कि आपको exam किस तरीके से मिलेगा, आपको कौन सा सेट मिलेगा, ये सभी चीज़ें हम बात करेंगे। और लास्ट में हम जानेंगे कि SSC में अगर आप तैयारी करने वाले हैं और आप तैयारी कर रहे हैं और किसी exam में अगर बैठेंगे तो आपको किस तरीके से इस exam को देखना है। देखिए, आपका exam होने के 3 महीने पहले आपको एक नोटिफिकेशन मिलता है। उस नोटिफिकेशन में आपसे आपकी डिटेल्स भरवा ली जाती हैं और वो डिटेल्स आपके एक कॉमन सर्वर पर जाकर इकट्ठा हो जाती हैं कि ये ये जो स्टूडेंट हैं इन्होंने इस exam के लिए अप्लाई किया है। क्योंकि आपने अपने हर फॉर्म के लिए एप्लीकेशन फ़ी सबमिट की होती है, तो उसी आधार पर आपको कुछ रजिस्ट्रेशन नंबर्स अलॉट हो जाते हैं, यानी कि आपको SSC अपने रजिस्टर में अंकित कर लेता है कि ये विद्यार्थी इस exam को देने का इच्छुक है। जब आपके exam की डेट आपके सामने आती है तो आपके exam में नंबर ऑफ अपीयर्ड स्टूडेंट को आधार रखते हुए उस exam को अकॉर्डिंगली SSC अपने अलग-अलग सेंटर्स पर बात करके कि इतने स्टूडेंट्स को इतनी सीट्स लगेंगी, इस आधार पर पूरे भारत में आपके लिए सेंटर बुक कर लेता है।
इसके बाद आपके एग्जामिनेशन की डेट्स, शिफ्ट, ये सभी चीज़ें आप लोगों की निर्धारित कर दी जाती हैं, जो कि एग्ज़ाम होने के लगभग पाँच से छः दिन पहले आपको प्रोवाइड कराई दी जाती हैं। ये आपका एक कॉमन फ्रेमवर्क रहता है जहाँ पर SSC के अंदर बैठने वाला हर विद्यार्थी ये जान पाता है कि मेरा exam किस डेट पर है और किस शिफ्ट के अंदर है। ये तो बात रही कि SSC के रजिस्टर में हर स्टूडेंट का अंकित होना कि कौन स्टूडेंट इस exam को देगा। SSC के पास ये जो डेटा होता है, ये डेटा अपनी कॉमन सर्वर पर वो इस तरीके से मेंशन करता है ताकि अपने आगे वाले चरण में, यानी कि अपने फ्रेमवर्क में आगे वाले स्टेप में वो ये डिसाइड कर पाए कि कौन से स्टूडेंट को किस दिन पर हमें exam का पेपर देना है। अब मैं बात करूंगा SSC के पेपर सेटअप की। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर एक कॉमन क्लाउड सर्वर आपका यूज़ होता है, जहाँ पर आपके मेन एक्सपर्ट SSC खुद अपने सात से दस एक्सपर्ट अलॉट करती है। अलग-अलग फील्ड से वो होते हैं, यानी कि कोई जो टीचर होता है वो रीजनिंग के पेपर सेट करता है, कोई क्वांट के, कोई इंग्लिश के और कोई जीके के। इसी तरीके से आपके exam में अगर ये डिसाइड होता है कि बच्चों की लगभग पचास शिफ्ट इस exam के अंदर होंगी, तो इसके आधार पे आपके लगभग सौ से भी ज़्यादा सेट्स क्रिएट कराए जाते हैं। इवन SSC को भी ये आइडिया नहीं होता है कि किस स्टूडेंट के पास कौन सा exam पहुंचेगा। कराए गए सौ सेट्स में से SSC को भी यकीनन ये भी आइडिया नहीं है कि उसके बचे हुए पचास सेट जो कि आपको पचास एग्जैक्ट सेट में एडजस्ट कराने हैं, कौन से आएंगे या कौन से नहीं आएंगे। तो यहाँ पर बात करेंगे क्लाउड की। इस क्लाउड को प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर लगाई जाती है एक फायरवॉल, ताकि इसके अंदर कोई भी एक्सटर्नल व्यक्ति या फिर एक्सटर्नल पावर एंटर ना कर पाए। यही क्लाउड वेब सर्वर और डेटा सर्वर से कनेक्ट होती है। इनके बीच में एक्सचेंज होते हैं, डॉक्यूमेंट मैनेजमेंट किया जाता है, जहां पर चीज़ें किस तरीके से आप अपने हंड्रेड के हंड्रेड सेट्स को अंदर डाल देते हैं। यही फ्रेम वर्क आपको लेकर जाता है ऑटो स्केल बेस्ड ट्रैफिक पर, जो कि आपका एग्जामिनी के पास अगर आपकी शिफ्ट एक तारीख को पहली शिफ्ट है तो वहाँ पर आपका रैंडमली एक सेट पहुँच जाएगा उस शिफ्ट में बैठने वाले स्टूडेंट्स के पास। इसी तरीके से नेक्स्ट शिफ्ट में होने वाले जो भी स्टूडेंट्स होते हैं, यहाँ पर आपके जम्बल्ड वे में पड़े हुए जो भी सेट्स हैं, अगेन वो रैंडमली एक पूरा एल्गोरिदम वहाँ से कोई सेट उठाएगा और स्टूडेंट को वहाँ पर अगली शिफ्ट में बैठे हुए स्टूडेंट को भेज देगा। जो पेपर ऑलरेडी स्टूडेंट अपने शिफ्ट में दे चुके होते हैं उनके पास दोबारा से पिछला वाला पेपर नहीं जाता है। यानी कि अगर मुझे एक exam को कराने के लिए पचास पेपर्स की ज़रूरत थी तो मुझे भी नहीं पता है कि दिए गए और इनपुट किए गए इस सिस्टम के अंदर सौ पेपर में से मुझे कौन सा पेपर मिलेगा, इवन किसी को भी नहीं पता होता है।
तो ये थे बिग बेसिक स्ट्रक्चर के आपके पास वो पेपर पहुंचते किस तरीके से हैं। अगर मैं यहाँ पर आपसे बात करूँ कि क्या इस एग्ज़ाम को हम लक बेस्ड मान लें, क्योंकि कुछ स्टूडेंट यहाँ पर पेपर देने के बाद काफ़ी खुश महसूस करते हैं क्योंकि उनका एग्ज़ाम काफ़ी ईजी आया हुआ होता है, और कुछ स्टूडेंट यहाँ पर अपने एग्ज़ाम को देने के बाद निराश महसूस कर सकते हैं क्योंकि अगर उनका एग्ज़ाम कठिन आया हुआ होता है। तो देखिए, SSC के एक्सपर्ट के लिए भी ये बहुत डिफिकल्ट होता है कि वो हंड्रेड के हंड्रेड सेट्स की जो डिफ़िकल्टी लेवल है उसको इक्वल मेंटेन कर पाएँ। हाँ, मैं ये मानता हूँ कि SSC, CGL, CHSL, C MTS या फिर स्टेनो, इन सभी एग्ज़ाम के लिए जो एक्सपर्ट्स बिठाए जाते हैं वो अलग-अलग दायरे के यानी कि अलग-अलग स्टैंडर्ड्स के पेपर सेट करते हैं, क्योंकि अगर सीजीएल के अंदर ग्रेजुएट लेवल की बातें करी जाएंगी तो वहाँ पर उसी आधार को पॉइंट ऑफ व्यू मानते हुए आपके लिए एग्ज़ाम का पेपर सेट होगा। लक बेस्ड की देखिए बात ऐसी है, SSC के अंदर जब से ऑनलाइन एग्ज़ाम कराए गए थे 2016 और 17 में नॉर्मलाइज्ड स्कोर नहीं मिलता था, यानी कि आपको एक दर्जे पर लाने वाला फॉर्मूला इक्वल नहीं वहाँ पर अप्लाई होता था। लेकिन क्योंकि अब आप देखेंगे कि अगर SSC की बात करें तो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला वहाँ पर यूज़ होता है, जो कि कहीं ना कहीं कोशिश करता है कि दोनों ही शिफ्ट को, अगर एक शिफ्ट हार्ड है और दूसरी शिफ्ट आपकी ईजी है तो दोनों को एक दर्जे पर लाने का कोशिश करती है। तो एक बेसिक स्ट्रक्चर होता है, यहाँ पर कोई इस तरीके से नहीं मान सकता कि ये लक बेस्ड एग्जाम होता है। हम मान सकते हैं कि अगर 100% में से हम बात करें तो 5% इसमें आपका लक मैटर करता है, क्योंकि आसान आए हुए पेपर में जो व्यक्ति 2 घंटे में 200 सवाल अगर करके आता है तो आप उसकी उस एबिलिटी को नहीं नाप सकते कि क्या वो उस 2 घंटे में वो 200 सवाल ही करके आता। हो सकता था कि उस कठिन सवाल वाले पेपर को भी वो व्यक्ति अपना 2 घंटे में कर लेता। तो यहाँ पर इन्हीं चीज़ों को लेकर कंट्रोवर्सी बनी रहती है। SSC को ये डिसाइड करने की ज़रूरत होती है कि अगर आप डिफ़िकल्टी लेवल को मेंटेन करते हैं और अगर आपसे नहीं भी होता है तो एटलीस्ट वो वेरिएंस बहुत कम परसेंटेज का हो। ये ऐसा ना हो कि एक पेपर तो आपका एकदम बिल्कुल ईजी और दूसरा पेपर आपका कठिन आ जाए। तो ये छोटी सी एक जानकारी थी जहाँ पर एक मोड ऑफ कंडक्ट को कराने की मैंने बात करी, किस तरीके से ये डिसाइड किया जाता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और अगर आपको इसे शेयर करना है तो अपने फ्रेंड्स के साथ अपनी और उनकी जानकारी को बढ़ाने के लिए इसे प्लीज़ शेयर करें। Thanks a lot for being with me. अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care, thank you.